भारतीय अंकों का इतिहास। आज हम जिन अंकों को पढ़ और देख रहे हैं, क्या ये अंक प्रारंभिक समय से इसी रूप में है? नहीं। आज हम इनका विकसित रूप देख रहे हैं। चलिए चलते हैं इनके विकास के क्रम की ओर। ईसा के पूर्व चौथी शताब्दी में जो प्रणाली है, उसे हम कहते हैं खरोष्ठी प्रणाली। ईसा के पूर्व तीसरी शताब्दी में जो प्रणाली आई, उसे ब्राह्मी प्रणाली के नाम से जाना गया। ईसा के पश्चात नौवीं शताब्दी में ग्वालियर प्रणाली और ईसा के पश्चात ग्यारहवीं शताब्दी में देवनागरी प्रणाली। और आज हम जिस प्रणाली को जानते हैं, उसे कहते हैं आधुनिक प्रणाली। ईसा के पूर्व चौथी शताब्दी से लेकर ईसा के पश्चात दूसरी शताब्दी तक के जो अभिलेख हैं, उसमें जो अंक हैं वो खरोष्ठी प्रणाली के हैं। ब्राह्मी अंक में 10 के अतिरिक्त 100 तक
इनके गुणक।
और 900 तक 100 के गुणक पाए गए हैं। यजुर्वेद, रामायण और भी ऐसे धार्मिक ग्रंथों में एक से लेकर 10 की घात तिरपन तक के को नाम दिए गए थे।
संख्याओं
जैसे कि 10 की घात 11 को न्यूतम, 10 की घात 21 उत्संग, 10 की घात 31 को कहते थे,
हेतुहिलम।
10 की घात 41 उसे हम कहते थे
नित्रवाद्यम।
और 10 की घात तिरपन जो था उसे तल्लक्षणा कहा जाता था। कूटांक। जब हम संख्याओं को अक्षरों में व्यक्त करते हैं तो इन्हें कूटांक कहते हैं। प्राचीन गणितज्ञ इस संकल्पना का प्रयोग संख्याओं को अभिव्यक्त करने में करते थे। प्राचीन काल में कूटांक पद्धतियां बहुत प्रचलित थीं। इसका उपयोग वे ज्योतिषादि ग्रंथों में करते थे, जैसे कि वर्णांक प्रणाली, शब्दांक प्रणाली और व्यंजनांक प्रणाली। बीजगणित। आप जानते हैं, जैसे अंक गणित गणित की एक शाखा है, वैसे ही बीजगणित भी। अंक गणित और बीजगणित में सिद्धांत और संरचना के आधार पर बहुत सी समानताएं हैं, परंतु एक मुख्य अंतर भी है। अंक गणित में हम व्यक्त राशियों की बात करते हैं, जबकि बीजगणित में हम अव्यक्त राशियों की बात करते हैं। अव्यक्त राशियां मतलब अव्यक्त राशियां हमें हम उन्हें कहते हैं जिनका मान हमें प्रारंभ से पता नहीं होता है। इन्हें हम बीज राशि भी कहते हैं और इसलिए इस अव्यक्त गणित को हम बीजगणित कहते हैं। ऐसा प्रतीत होता है कि शुल्ब सूत्रों के काल से ही बीजगणित का प्रारंभ हुआ है। विभिन्न प्रकार की यज्ञ वेदियों बनाने के लिए ऐसी समस्याएं उत्पन्न हुई जिसके लिए रैखिक और अपरिमित समीकरणों का समाधान ढूंढना पड़ा।
आर्यभट्ट के जो अंकगणित में योगदान है, वैसे ही बीजगणित में भी उनका योगदान उल्लेखनीय है।
ब्रह्मगुप्त।
के काल में बीजगणित जो है वो एक अलग शाखा के रूप में विकसित हुआ। इसे हम कुट्टक गणित और अव्यक्त गणित भी कहते हैं। गणितज्ञ पृथुदक स्वामी ने 860 में इसका नाम बीजगणित रखा। रेखा गणित ज्यामिति। भारतीय गणित के इतिहास में यदि हम दृष्टि डालें तो वैदिक काल में ही रेखा गणित की नींव पड़ गई थी। वैदिक काल के गणित की जानकारी कल्प नामक वेदांग में शुल्व सूत्रों के रूप में मिलती है। शुल्व सूत्र वास्तव में वेदी के मापन में
रस्सी का प्रयोग होता था।
इसे ही हम शुल्व कहते हैं और सूत्र का अर्थ होता है जानकारी को संक्षिप्ततम रूप में प्रस्तुत करना। शुल्व सूत्रों का नाम उनके जैसे कि
रचयिताओं बौधायन।
कात्यायन, मानव, आपस्तंभ और मैत्रायन के नाम से जाना जाता है। शुल्व सूत्रों में विभिन्न ज्यामितीय आकारों के वेदियों का वर्णन है, जैसे कि गरुण वेदी, कूर्म वेदी और श्रीयंत्र। हमारे पास शुल्व सूत्रों के कुछ और उदाहरण भी हैं, जैसे कि त्रिभुज, वर्ग, आयत और अन्य जटिल ज्यामितीय आकारों की रचना। कुछ ऐसे ज्यामितीय आकारों की रचना जिनका क्षेत्रफल दिए गए आकारों के क्षेत्रफल के योग या अंतर के बराबर हो। रेखा गणित में आर्यभट्ट चार सौ छिहत्तर ईस्वी से 550 ईस्वी, ब्रह्मगुप्त 600 ईस्वी, भास्कर प्रथम छह सौ उनतीस ईस्वी और महावीर 850 ईस्वी। इन सभी का योगदान उल्लेखनीय है।
बौधायन।
शुल्व सूत्र। दीर्घ चतुरस्त्रस्य अक्षणया रज्जु पार्श्वमानि तिर्यक्मानि च यत् पृथग्भूते कुरुत तत् उभयं करोति इति क्षेत्र ज्ञानम। अब जानते हैं इस श्लोक का अर्थ क्या है? इस श्लोक में यह बताया गया है कि किसी आयत के विकर्ण पर बने वर्ग का क्षेत्रफल उस आयत की अन्य दो भुजाओं पर बने वर्ग के क्षेत्रफल के योग के बराबर होता है। और हम यह भी जानते हैं कि किसी आयत का जो विकर्ण होता है वो उसे दो समकोण त्रिभुजों में विभाजित करता है। किसी समकोण त्रिभुज की कर्ण भुजा का वर्ग उसकी अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योगफल के बराबर होता है। समकोण त्रिभुज की इन भुजाओं में जो संबंध है इसे हम पाइथागोरस प्रमेय के नाम से जानते हैं। परंतु डॉक्टर ब्रजमोहन की पुस्तक गणित के इतिहास के पृष्ठ नंबर दो में इस बात का उल्लेख है कि आज यह अधिकांश इतिहासज्ञ जो हैं वो मानते हैं कि पाइथागोरस के प्रमेय को हमारे शुल्ब सूत्र के जो लेखक हैं वो उनके जन्म से सैकड़ों वर्ष पूर्व से जानते थे। क्योंकि यूनानी दार्शनिक पाइथागोरस जो हैं, उनका जो जीवन काल है वो पाँच सौ बहत्तर ईस्वी पूर्व से पाँच सौ एक ईसा पूर्व तक है। जबकि हमारे भारतीय गणितज्ञ बोधायन जी ने उनके जीवन काल से सैकड़ों वर्ष पूर्व ही इस प्रमेय को सउदाहरण व्यापक रूप में पहले व्यक्त कर दिया था। अतः यह प्रमेय वास्तव में है, इसे शुल्ब प्रमेय भी कहते हैं।
बौधायन प्रमेय।
पाई का भारतीय इतिहास, आर्यभट्ट चार सौ छिहत्तर ईस्वी से 550 ईस्वी। आर्यभट्ट वे प्रथम गणितज्ञ थे जिन्होंने वृत्त की परिधि और उसके व्यास का अनुपात यानी कि पाई का लगभग परिमित मान निकाला। उन्होंने लिखा कि चतुर्धिकम शतमष्टगुणम द्वाषष्टि स्थिता सहस्राणाम अयुत्वद्वय विष्कम्भस्य आसन्नो वृत्त परिपाहः। इस श्लोक में यह बताया गया है कि यदि हम 100 में चार जोड़ें और उसमें आठ का गुणा कर बासठ हजार जोड़ दिया जाए तो जो योगफल प्राप्त होता है वह बीस हजार व्यास के वृत्त की परिधि का लगभग माप है। यानी कि बीस हजार व्यास के वृत्त की परिधि का माप होगा बासठ हजार आठ सौ बत्तीस। यानी कि पाई बराबर परिधि बटे व्यास बराबर बासठ हजार आठ सौ बत्तीस बटे बीस हजार। यदि इसका हम मान दशमलव के चार अंक तक ले, दशमलव के बाद चार अंक के स्थानों तक ले ले, तो इसका मान हो जाएगा तीन दशमलव एक चार एक छः, जो आज तक सही है। भास्कराचार्य 1114 ईस्वी से ग्यारह सौ तिरानवे ईस्वी। इन्होंने अपने ग्रंथ लीलावती में पाई का मान इस श्लोक के माध्यम से दिया। व्यासे भन्नन्दागिनी हते विभक्ति खबाण सूर्य परिधि स सूक्ष्मः द्वाविंशतिघ्ने वृहते अत्शैले स्थीलो अथवा स्यात् व्यवहार योग्यः। इस श्लोक का आशय यह है कि जब हम व्यास को 3927 से गुणा कर 1250 से भाग देते हैं तो सूक्ष्म परिधि होती है, अथवा व्यास को 22 से गुणा कर 7 से भाग देने पर व्यवहार योग्य परिधि का स्थूल मान प्राप्त होता है।
स्वामी भारती कृष्ण तीर्थ अठारह ईस्वी से 1960 ईस्वी। इन्होंने पाई बटे दस का मान सुविदित अनुष्टुप छंद में वर्णमाला की कूट भाषा में दिया है, जो है गोपी भाग्य मधुव्रात श्रृंगीशो दधि संदिघ खल जीवित खाताव गलहाला रसंधर। स्वामी जी ने
इस श्लोक के तीन उपयुक्त अर्थ बताए हैं।
पहला अर्थ श्री कृष्ण जी की स्तुति है, दूसरा अर्थ श्री भगवान शंकर जी की स्तुति, तीसरे अर्थ में पाई बटे दस का मान दशमलव के बत्तीस स्थानों तक दिया गया है। स्वामी जी ने वैदिक गणित नाम के ग्रंथ की रचना भी की, जिसमें 16 सूत्र और 13 उपसूत्र हैं। चलिए अब बात करते हैं श्रीनिवास रामानुजन जी की, अठारह ईस्वी से 1920 ईस्वी। रामानुजन का यूरोप में जो पहला शोध निबंध प्रकाशित हुआ, उसका शीर्षक था प्रतिरूपक समीकरण और पाई के सन्निकट मान, modular equation and approximation to pi. इन्होंने पाई के सन्निकट मान के लिए कई सूत्र की खोज की।
त्रिकोणमिति। त्रिकोणमिति गणित की वह शाखा है जिसमें त्रिभुज की भुजाओं और कोणों के संबंध का अध्ययन किया जाता है। यह गणित की प्राचीन एवं महत्वपूर्ण शाखा है। भारतीय ज्योतिष शास्त्र एवं खगोल शास्त्र में इसका उपयोग ग्रहों के स्थान की गणना में होता था। प्राचीन भारतीय गणितज्ञों आर्यभट्ट, वराहमिहिर तथा ब्रह्मगुप्त आदि का त्रिकोणमिति के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान है। त्रिकोणमिति के संकल्पनाओं, सूत्रों तथा सारणियों का वर्णन सूर्य सिद्धांत जो 400 ईस्वी का है, वराहमिहिर के पंच सिद्धांत तथा ब्रह्मगुप्त के ब्रह्म स्फुट सिद्धांत जो 630 ईस्वी का है, में मिलता है। डॉक्टर ब्रजमोहन द्वारा लिखित पुस्तक गणित का इतिहास में उल्लेख है कि इसमें संदेह नहीं है कि त्रिकोणमितीय फलनों में से तीन की स्पष्ट रूप से परिभाषा सबसे पहले हिंदुओं ने ही दी थी। सबसे पहले ज्या का प्रयोग आर्यभट्ट ने लगभग 510 ईस्वी में किया था। आर्यभट्ट ने ज्या और उत्क्रम ज्या यानी उज्जया की सारणियाँ भी दी हैं। भारत से ज्या शब्द अरब गया, जहाँ जीबा के रूप में प्रचलित हुआ। कुछ समय पश्चात जीबा का जैब हो गया। अरबी में जैब का अर्थ वक्ष है। लगभग 1150 ईस्वी में अरबी की पुस्तकों का लैटिन में अनुवाद किया गया तो जैब के स्थान पर साइनस का प्रयोग किया गया, जिसका लैटिन में एक अर्थ वक्ष भी है। ब्रह्मगुप्त ने ज्या के अर्थ में ही क्रमज्या का प्रयोग किया। इसका यह नाम इसलिए रखा कि उत्क्रम ज्या से इसका अंतर स्पष्ट दिखाई पड़े।
अरबी में यही शब्द करज के रूप में प्रचलित हो गया। अल ख्वारिज्मी ने भी करज का ही प्रयोग किया है। भारतीय ज्या और कोटि ज्या ही यूरोपियन भाषाओं में साइन और कोसाइन बन गए। त्रिकोणमिति का ज्योतिष, खगोलशास्त्र, अभियांत्रिकी, नौ परिवहन तथा ऊंचाई, दूरी आदि के अध्ययन में भी उपयोग होता है।